क्या आपके दिमाग में कभी ये खयाल आया है कि जब भी रेटालिस्नेक अपनी टेल को हिलाता है तो उससे अजिब तरह की आवाज निकलती है जो कि इस तरह होती है अब आप सोच रही होंगे कि इसकी पूँच में छोटे छोटे दाने भरे हुए हैं जो आवास करते हैं लिकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है एक्चुल में रेटालिस्नेक की पूँच अंदर से एकदम खोकली और खाली होती है जो कि कुछ इस तरह लोजिली बैंड होती है और इसके टेल के हर एक सेक्शन में थोड़ा थोड़ा स्पेस होता है और जब भी रेटालिस्नेक अपनी पूँच को हिलाता है तो इसके एक दूसरे से टकराते हैं जिसके कारण जुन्जने जैसी आवाज निकल दी है अगर आपको ऐसे ही इन्फोमेटिव वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें